तो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं BLACKBOOK OF GENERAL AWARENESS का art and culture का पहला टॉपिक FAIRS AND FESTIVALS। तो देखते हैं किस तरह के क्वेश्चंस दिए गए हैं ब्लैक बुक में, किस तरह के क्वेश्चंस बनते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है the Solong is indigenous festival of. तो सोलोंग जो फेस्टिवल है ये एक इंडिजीनियस फेस्टिवल है कहाँ का? तो इसका आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है in which state of India is the Siang river festival celebrated. Siang river festival कौन से इंडिया के कौन से स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है? तो आपको पहले ये पता होना चाहिए कि सियांग रिवर बोला किसको जाता है, ठीक है। तो बात करें सियांग रिवर बोला जाता है ब्रह्मपुत्रा को, सियांग या फिर धियांग कौन से स्टेट में बोला जाता है? अरुणाचल प्रदेश में बोला जाता है। तो इसका आंसर भी क्या हो जाएगा? अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा, ठीक है। याद रखना है आपको कि ब्रह्मपुत्रा रिवर को ही सियांग या फिर धियांग भी बोला जाता है अरुणाचल प्रदेश में। तो सियांग रिवर फेस्टिवल भी कहाँ पे होगा? अरुणाचल प्रदेश में। नेक्स्ट है Buri Bhut Yallu is a festival celebrated by the tribe of Arunachal Pradesh. तो बुरी भूत यल्लू जो है ये सेलिब्रेट किया जाता है अरुणाचल प्रदेश के एक ट्राइब के द्वारा। वो कौन सा ट्राइब है जिसके द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा नियशी, ठीक है। याद रखना है आपको कि नियशी जो ट्राइब है ये कहाँ मिलता है हम लोग को? अरुणाचल प्रदेश में। कौन सा फेस्टिवल सेलिब्रेट किया कि, करता है? बुरी भूत यल्लू। नेक्स्ट है हमारा अली ये लिगैंग। अली ये लिगैंग जो है ये स्प्रिंग फेस्टिवल है, ये इसका एसोसिएशन कौन से स्टेट से है? तो इसका आंसर हो जाएगा आसाम, ठीक है। याद रखना है अली ए लैंग। आप चाहे तो इस इस सारे फेस्ट, FAIRS AND FESTIVALS को निमोनिक्स के थ्रू याद रख सकते हैं, यानी ट्रिक के थ्रू याद रख सकते हैं, नहीं तो आपको ये एक बार फिर से एग्जाम से पहले एक बार ये वीडियो देखना पड़ेगा, ठीक है। क्योंकि एक बार में आपको याद कुछ दिन के लिए तो याद रहेगा, लेकिन एग्जाम टाइम में आपको फिर से देखना पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं। Bihu is the most important festival in the state of. तो बिहू जो है ये कौन से स्टेट का मोस्ट इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है? तो इसका आंसर हो जाएगा आसाम। नेक्स्ट है Rongali Bihu is one of the major festival of Assam is celebrated in the month of. तो रंगोली बिहू जो है ये मेजर फेस्टिवल्स में से आता है आसाम का, कौन से मंथ में सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये हो जाएगा अप्रैल मंथ में। बात करें अगर पूछा जाता कि <clears throat> आसाम के आसामीज आसामीज वहाँ के कौन से मंथ पे सेलिब्रेट करते, तो ये हो जाता माघ मंथ में, ठीक है। माघ जो मंथ है उसमें सेलिब्रेट किया जाता है बिहू, और अंग्रे-, इंग्लिश में कौन सा month? April. Uruka is traditional festival of which state. Uruka जो है ये ट्रेडिशनल फेस्टिवल है कौन से स्टेट का? तो ये हो जाएगा आसाम।
The festival is celebrated by the Ahom people of Assam on thirty first Jan every year in the memory of the departed. तो आसाम के जो के जो अहोम पीपल है उनके द्वारा एक फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है थर्टी फर्स्ट जैन को, ठीक है। क्यों सेलिब्रेट किया जाता है कि उनके जो एंसिस्टेंस, एंसिस्टर्स चले गए हैं उनकी याद में, उनकी मेमोरी में ये फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है। तो उस फेस्टिवल का नाम क्या है? मी दम मी फी, ठीक है। किस लिए सेलिब्रेट किया जाता है? उनके एंसिस्टर्स को ये करने के लिए, ठीक है, ऑनर करने के लिए ये सेलिब्रेट किया जाता है अहोम पीपल ऑफ आसाम के द्वारा। Next, festival is celebrated in Assam. तो आसाम में बहुत सारा फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है, आपको ऑप्शंस के अकॉर्डिंग टिक मारना है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा रोंगकर। रोंगकर भी जो है वो आसाम में ही सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट बात करें, the famous Ambubachi Mela is held every year in which city of India. तो अम्बुबची मेला जो है ये कौन से सिटी में होता है? अगर स्टेट्स की बात करती तो स्टेट हो जाता आसाम, अब शहर की बात किया है तो शहर, शहर का आंसर हो जाएगा गुवाहाटी, ठीक है। Raj, Rajgir dance festival attest to the wide popular, popularity of classical dance related to which state और यूनियन टेरिटरीज। तो राजगीर डांस फेस्टिवल ये आप नाम से ही पता चल रहा है कि राजगीर, राजगीर नाम से है, तो राजगीर कहाँ पे है? बिहार में। तो ये डांस कहाँ का होगा जाएगा? बिहार का ही हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> Next, in which state is the Sonpur cattle fair a known, a well known culture event. तो सोनपुर का जो मेला है, ठीक है, ये, अ, जान, सोनपुर का मेला जो लगता है वो जानवरों के लिए लगता है, ठीक है। तो ये कहाँ पे लगता है? तो ये हो जाएगा बिहार में। In which state is the Madai festival celebrated. तो मदाई जो फेस्टिवल है ये कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है? ये हो जाएगा Chhattisgarh. The festival of Hareli, Hareli जो है फेस्टिवल ये कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये भी हो जाएगा छत्तीसगढ़। नेक्स्ट है, in which state will you go to enjoy the famous Gaura Gauri Puja celebrated is celebrated every year. तो गौरा गौरी जो, आ, पूजा है ये कौन से स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है हर साल में? तो इसका आंसर भी छत्तीस हो जाएगा। तो इसको याद रखने का तरीका क्या होगा? गोरा और काला ऐसे करके याद रख सकते हैं, या फिर गोरा गोरी के बीच में छत्तीस का आंकड़ा है, ठीक है, तो वहीं से हो गया Chhattisgarh. Next, in which state the Tarnetar fair celebrated annually. तो टर्नेटर फेस्टिवल जो है ये सेलिब्रेट किया जाता है कौन से स्टेट में? तो ये हो जाएगा गुजरात, ठीक है। Next, Madhavpur Mela take place in, Madhavpur Mela जो है ये कौन से, कौन से जगह में सेलिब्रेट किया जाता है, कौन से स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा गुजरात, ठीक है। माधवपुर देख के ज़्यादातर लोग राजस्थान आंसर मारने वाले हैं, तो इसका आंसर आपको गलत हो सकता है, ठीक है। आपको देख लेना है कि गुजरात इसका आंसर होगा, माधवपुर मेला। नेक्स्ट है हमारा The Modhera dance festival held every year during the third week of January belongs to the state. तो मुधेरा डांस फेस्टिवल जो है जनवरी के थर्ड वीक में मनाया जाता है, ठीक है, होता है, ये कहाँ पे होता है? तो ये हो जाएगा Gujarat, Modhera dance festival. With which state the tribal festival name Divaso traditional associated? तो एक ट्राइबल का फेस्टिवल है दिवासो, वो ये कौन से स्टेट से रिलेटेड है? तो ये हो जाएगा Gujarat. During the Sao Joao festive Goans present to each other, ठीक है, तो <clears throat> सो जाओ फेस्टिव में क्या होता है कि गोवा के जो लोग हैं वो एक दूसरे को क्या प्रेजेंट करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं, एक दूसरे को क्या गिफ्ट देते हैं, तो ये हो जाएंगे फ्रूट्स, ठीक है। कहाँ का फेस्टिव है? गो, गोवा का सो जाओ फेस्टिव, याद रखना है आपको, इस, ये कहाँ का फेस्टिव है? गोवा का फेस्टिव है, इसलिए लिखा हुआ है यहाँ पे गोवंस, ठीक है। एक दूसरे को क्या देते हैं? फ्रूट्स देते हैं। नेक्स्ट है हमारा संक्रांति द हार्वेस्ट फेस्टिवल। जो संक्रांति है ये हार्वेस्ट फेस्टिवल है, is celebrated in the month of Magh of the Hindu calendar and is known by different name in different parts of India. What is what it is called in Gujarat? तो संक्रांति जो है ये हार्वेस्ट फेस्टिवल है, हिंदू कैलेंडर के माघ मंथ में मनाया जाता है, तो इसी का नाम गुजरात में क्या बोला जाता है इसको, ठीक है, तो इसको गुजरात में बोला जाता है Uttarayan. Which state host host the annual Surajkund craft fair? तो आपको पता होना चाहिए कि सूरजकुंड कहाँ पे है, तो ये इससे आसानी से आप आंसर तक पहुँच सकते हैं। Which state host annual Surajkund craft fair, तो कौन होस्ट करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा हरियाणा। सूरजकुंड भी जो है ये भी हरियाणा में ही है। Next, Minjar Mela is popularly fair of which state? ठीक है, तो मिंजर मेला जो है ये कौन से स्टेट का फेयर मेला है? ये हो जाएगा हिमाचल प्रदेश का, Minjar Himachal. Hemis festival is celebrated in which state? तो हेमीज जो फेस्टिवल है ये कौन से स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा लद्दाख। तो आप ब्लैक बुक में देखिएगा इसका आंसर दिया हुआ है जम्मू एंड कश्मीर, उसको सही कर लीजिएगा, इसका आंसर हो जाएगा Ladakh. In which state is the Sarhul festival celebrated? तो सरहुल फेस्टिवल कौन से स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है? ये हो जाएगा झारखंड। Tutilwa, Tutilwa Mela is festival is a festival celebrated in which state? तो तुतिलवा जो मेला है या फेस्टिवल है ये कौन से स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है? ये भी हो जाएगा झारखंड। नेक्स्ट है हमारा with which state of the tribal festival named Hal Punhaya traditional associated? ठीक है, एक ट्राइबल फेस्टिवल है जिसका नाम है हल पुन्हिया, पुन्हिया, ठीक है, ये कौन से स्टेट से एसोसिएटेड है? तो ये इसका भी एसोसिएशन होगा झारखंड से, ठीक है। आप प्रोनाउंसिएशन पे ध्यान नहीं दीजिएगा, आप मेन क्वेश्चन और आंसर पे फोकस कीजिएगा, ठीक है। भक्ता परब, भक्ता परब एक ट्राइबल फेस्टिवल है that is celebrated between the period of spring and summer originated in the state. तो भक्ता परब जो है ये ट्राइबल फेस्टिवल है, कब मनाया जाता है? स्प्रिंग और समर के बीच में ये ओरिजिनेट हुआ है कौन से स्टेट से? तो ये हो जाएगा झारखंड, भक्तक Bhakta Parab. Next, in which state of India is the harvest festival of Kelpod celebrated by an indigenous community? तो कौन से स्टेट में ये हार्वेस्ट फेस्टिवल केल कैलपोद इंडिजीनियस कम्युनिटी के द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा कर्नाटका, ठीक है। Next, Karaga is one of the oldest and widely celebrated festival of. तो कारागा जो है ये ओल्डेस्ट और वाइडली सेलिब्रेटेड फेस्टिवल है, कहाँ का है? ये भी कर्नाटका का है, करागा कर्नाटका, ठीक है, याद रखना है। कैलपोद ये भी कर्नाटका का है। Next, Ugadi festival is celebrated important in which state? तो उगड़ी जो फेस्टिवल है ये कौन से स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है? ठीक है, इसका आंसर भी हो जाएगा Karnataka. Considered important in which state, तो ये हो जाएगा Karnataka. Next, in which state Hampi dance festival is celebrated? तो हम्पी डांस फेस्टिवल कौन से स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये हो जाएगा कर्नाटका, ठीक है। गलती से भी मध्य प्रदेश नहीं मार्क करना है क्योंकि मध्य प्रदेश ऑपरेशन ऑप्शन में रहेगा और ज़्यादातर लोग हम्पी देख करके मध्य प्रदेश मार्क कर सकते हैं, ठीक है। मध्य प्रदेश, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? कर्नाटका होगा। In which state Hampi dance festival celebrated? Karnataka. Next is the harvest festival of Kerala. Kerala का हार्वेस्ट फेस्टिवल कौन सा है? तो ये हो जाएगा ओनम। ओनम से वाकिफ़ होंगे सब लोग, ठीक है। Next, boat race of Kerala are special features of which festival? तो बोट रेस जो होता है केरला में ये कौन से फेस्टिवल का स्पेशल फीचर्स है? तो ये भी हो जाएगा ओनम का, ठीक है। आपको ये भी याद रखना है कि ओनम जो है अगस्त और सितंबर के मंथ में ये किया जाता है, ठीक है, होता है। Next, Vishu is one of the famous festival of which state? तो विशु जो है ये कौन से स्टेट का फेमस फेस्टिवल है? तो ये हो जाएगा Kerala. Next, Mandu festival is famous festival of which state? तो मंडू फेस्टिवल जो है ये कौन से स्टेट का फेमस फेस्टिवल है? तो इसका आंसर हो जाएगा Madhya Pradesh. Next, the new year celebrated by Maharashtra Hindus run by which name? तो न्यू ईयर जो है महाराष्ट्र हिंदूज के द्वारा जो सेलिब्रेट किया जाता है वो कौन से नेम से सेलिब्रेट किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा गुदी पदवा, ठीक है। तो <clears throat> याद रखिएगा कि गुड़ी पड़वा जो है महाराष्ट्र के हिंदूज जो सेलिब्रेट करते हैं न्यू ईयर को, इस नाम से सेलिब्रेट करते हैं। The festival of Marabats and Badgyas celebrated in directly confirm social evil and criticize their perpetrators through the procession with effigies. ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा नागपुर। ठीक है, प्रोनाउंसिएशन के लिए माफ़ी चाहता हूँ, प्रोनाउंसिएशन थोड़ा सा इधर उधर हो सकता है। ठीक है, next, in which state is the religious festival Ganesh Chaturthi celebrated with gusto? Gusto, gusto का मतलब क्या होता है? जी यू एस टी ओ, इसका मतलब होता है कि पूरे एनर्जेटिक के साथ, इंथुजियाज्म के साथ अगर जो चीज़ सेलिब्रेट किया जाता है उसके लिए यूज़ करते हैं। ठीक है, तो गणेश चतुर्थी कौन, कौन से स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है? ये हो जाएगा Maharashtra. Next, the Sangai festival is celebrated in, तो संगाई, संगाई फेस्टिवल जो है ये सेलिब्रेट किया जाता है मणिपुर में। In which state the Yaoshang festival primarily celebrated, तो यासांग जो फेस्टिवल है ये सेलिब्रेट किया जाता है कौन से स्टेट में? तो इसका आंसर भी हो जाएगा Manipur. In which state, in which Indian state the Lai Haraoba, ठीक है, Lai Haraoba merry making of the gods festival celebrated, तो कौन से स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है ये लाई हरोबा? तो ये हो जाएगा Manipur. Next, Behdeinkhlam, Behdeinkhlam is a traditional dance festival of which state, तो बेहदीन खलम जो है ये कौन से स्टेट का हो जाएगा? ये हो जाएगा मेघालय। ठीक है, Behdeinkhlam. Next, which is the popular harvest festival of Meghalaya, Meghalaya का जो हार्वेस्ट फेस्टिवल है वो कौन सा होता है? तो ये हो जाएगा वंगला। याद रखना है हार्वेस्ट फेस्टिवल, क्योंकि हर स्टेट का अपना अपना हार्वेस्ट फेस्टिवल है, कुछ ना कुछ है त्यौहार। ठीक है, तो मेघालय का भी याद रखना है कौन सा है, Wangala. Next, the tribal festival named Pawal Kut, Pawal Kut is traditional associated with, तो पावल कुट जो है ये क-, कहाँ का ट्राइबल फेस्टिवल है? तो ये हो जाएगा मिजोरम का। याद रखना है Pawal Kut. In which state the Chapchar Kut, देखिए यहाँ पे था पावल कुट और यहाँ पे है Chapchar Kut festival celebrated in the month of March every year, तो मार्च में जो है ये चपचुर कुट फेस्टिवल मनाया जाता है कौन से स्टेट में? तो इसका आंसर हो जाएगा मिजोरम। मिजोरम। तो पावल कुट बोले या फिर चापचुर कुट बोले, ये दोनों ही मिजोरम में सेलिब्रेट किया जाता है। Hornbill festival which is also called festival of festivals of festivals is celebrated in which state, तो हॉर्नबिल जो है ये नागालैंड में सेलिब्रेट किया जाता है, कब से कब तक? एक से दस दिसंबर तक। ठीक है, तो ये बहुत बार रिपीटेड, बहुत बार आ चुका है, इसलिए आप इसका डेट भी याद रखिएगा कि एक से दस दिसंबर तक ये सेलिब्रेट किया जाता है नागालैंड में। Next, the famous festival of Tsokum Samai is celebrated by the people of which state to invoke blessing for rich harvesting. ठीक है, तो सोकुम समाई जो है ये कौन से स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है? To invoke blessing for rich harvest, harvest अच्छा होने के लिए, ठीक है। तो ये हो जाएगा नागालैंड, ठीक है। नागालैंड का याद रखना है हॉर्न बिल फेस्टिवल और Sokum Samai. The Mo Mog Mong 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 festival is the harvest festival of which state. तो जितने भी हार्वेस्ट फेस्टिवल है आपको याद रखना ही है, ठीक है। तो मोंग मोंग फेस्टिवल कहाँ का हो जाएगा? ये हो जाएगा नागालैंड का, ठीक है। अभी हम लोगों ने पढ़ा कि मेघालय का जो हार्वेस्ट फेस्टिवल है ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है और आपको देखना है कि आपको याद है कि है भी कि नहीं। नेक्स्ट है हमारा which festival of the community bonding is celebrated by the A O people of Nagaland, ठीक है। तो कौन सा फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है नागालैंड के ए ओ पीपल के द्वारा, ठीक है। उन दोनों के बीच में क्या फ्रेंडशिप के तौर पे एक दूसरे को गिफ्ट देते हैं, एक दूसरे को एक दूसरे के गले मिलते हैं, तो वो कौन सा फेस्टिवल है? तो ये हो जाएगा मौतसो। मौतसू जो फेस्टिवल है ये क्या है, एक दूसरे को, एक दूसरे का फ्रेंडशिप, फ्रेंडशिप करते हैं, गले मिलते हैं एक दूसरे के, ठीक है। Next, the tribal festival named Yamshi is a traditional, traditionally associated with. तो यमशी जो है ये कहाँ का ट्राइबल फेस्टिवल है? तो ये हो जाएगा नागालैंड, ठीक है। Next, in which state the Tuluni festival celebrated. तो तुलनी जो फेस्टिवल है ये कौन से स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है? ये भी नागालैंड में, ठीक है। तो एक बार नागालैंड का फिर से देख लीजिए, मोंग मोंग नागालैंड में, ठीक है, मोत्सू ये भी नागालैंड में, उसके बाद यमसी नागालैंड, तुलनी ये भी नागालैंड में। Next, the festival of Sekrenyi is celebrated in the month of February by the Angami tribe. तो अंगामी ट्राइब जो है ये फेस्टिवल सेलिब्रेट करते हैं सेक्रेनी, कौन से कौन से स्टेट का? तो ये हो जाएगा नागालैंड। तो आपको ये या भी याद रखना है कि नागालैंड में कौन सा ट्राइब है, तो अंगामी ट्राइब है। Next, which, which is one of the most important festival of the Toda tribe of Nilgiris. तो टोडा ट्राइब का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है जो कि नीलगिरीज में बसते हैं, ये कौन सा है? तो ये हो जाएगा मुदवेटा। याद रखना है टोडा ट्राइब का कौन सा फेस्टिवल है, मुदवेटा। कहाँ पे बसते हैं टोडा ट्राइब? तो नीलगिरीज में बसते हैं। Next, Bali Yatra, the voyage to Bali is celebrated in. तो बाली यात्रा जो है ये सेलिब्रेट किया जाता है कहाँ पे? उड़ीसा में। Rath Yatra of Lord Jagannath is famous festival of which state. ठीक है, तो लॉर्ड जगन्नाथ रथ यात्रा जो है ये फेस्टिवल, अ, कौन से स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये हो जाएगा उड़ीसा में। और उड़ीसा का अगर सिटी का नाम बोल दे तो ये हो जाएगा पुरी। ठीक है, याद रखना है रथ, रथ यात्रा ऑफ, अ, लॉर्ड जगन्नाथ जो है ये कहाँ तक जाता है? पुरी तक जाता है। ठीक है, तो याद रखना है आपको। तो स्टेट क्या हो जाएगा? उड़ीसा। नेक्स्ट है हमारा the Argo based religious Nuakhai festival is celebrated in which state? तो एर्गो बेस्ड जो रिलीजियस नोखाई फेस्टिवल है ये कौन से स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये हो जाएगा उड़ीसा। याद रखना है Nuakhai. The famous 11 day long Dhanu Jatra considered as the largest open air theatre of the world is celebrated in which state? तो धनु जात्रा जो है 11 दिन का होता है, ठीक है, ये कौन से स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये हो जाएगा Orissa. Next, the Lohri festival is mainly related to which state? तो लोहड़ी जो है ये कहाँ पे होता है? ये पंजाब में होता है। Teeyan is a festival celebrated in which state? तो तियान जो है ये कौन से स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है? तो इसका आंसर भी क्या हो जाएगा? इसका आंसर भी हो जाएगा पंजाब। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Name the annual fair of Rajasthan at which camel trading is major event. तो कौन सा ऐसा एनुअल फेयर है राजस्थान का जहाँ पे कैमल जो है, कैमल ट्रेडिंग जो है वो मेजर इवेंट है? तो इसका आंसर हो जाएगा पुष्कर मेला, ठीक है। Next, is the harvest festival celebrated on the thirteenth और fourteenth of April in Punjab every year and it marks the birth of Khalsa Panth of the Sikh community. तो खालसा पंथ के बर्थ, बर्थ पे यानी कि थर्टीन्थ और फोर्टीन्थ अप्रैल पे हार्वेस्ट फेस्टिवल मनाया जाता है पंजाब में, तो वो कौन सा होता है? तो ये हो जाएगा Baisakhi. Next, which place in Rajasthan is known for hosting the famous Baneshwar festival? Rajasthan के कौन से प्लेस में होस्ट किया जाता है बनेश्वर फेस्टिवल? तो ये हो जाएगा दुंगा, गुर, Dungarpur. Where is the Pushkar fair held? तो अभी हम लोगों ने देखा कि राजस्थान में पुष्कर मेला होता है, लेकिन राजस्थान के कौन से प्लेस में? तो ये हो जाएगा Ajmer. Next, Bumchu is a unique cultural festival celebrated in the Indian state of. तो बुमचू जो है ये कल्चरल फेस्टिवल है, सेलिब्रेट किया जाता है कौन से स्टेट में? तो इसका आंसर हो जाएगा Sikkim. Pong Habsol is primarily celebrated across. तो पोंग हब्सोल कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है? Sikkim. Next, Sakewa is a religious festival celebrated by Kirat Khambu Rai community. तो कैरात कैम्बू राय कम्युनिटी जो है ये सेलिब्रेट करता है सेकावा, सकेवा रिलीजियस फेस्टिवल। ये कौन सा स्टेट में किया जाता है? तो ये जाएगा Sikkim. Next, Saga Dawa is one of the biggest Buddhist festival in which state it is celebrated. तो सागा दावा जो है ये बुद्धिस्ट फेस्टिवल है, बिगेस्ट बुद्धिस्ट फेस्टिवल है, कौन सा स्टेट में मनाया जाता है? तो ये हो जाएगा सिक्किम में। Next, is a new year celebration of Sikkim Bhutia which falls in the tenth month of Sikkim lunar calendar. तो ये कौन सा न्यू ईयर सेलिब्रेशन किया जाता है सिक्किम भूटिया के द्वारा जो कि जो कि पड़ता है tenth of tenth month of the Sikkim lunar calendar. तो ये हो जाएगा सोनाम लुसांग, ठीक है, लुसांग फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट है हमारा which festival is celebrated in Sikkim. तो सिक्किम में कौन सा होता है? लुसांग। याद रखना है आपको, लुसांग जो है सिक्किम में किया जाता है, और अगर यहीं रह जाता लोसार तो लोसार किया जाता है अरुणाचल प्रदेश में। Next, Thaipusam festival is celebrated by. तो थाईपुसम सेलिब्रेट किया जाता है कौन से, किसके द्वारा किया जाता है? तो ये हो जाएगा तमिल के द्वारा। Is Tamil festival where in temple idols are taken in procession to a water body for a ceremonial bath. ठीक है, तो तमिल के कौन से फेस्टिवल में उनके जो आइडल्स होते हैं, टेंपल के जो आइडल्स होते हैं, ठीक है, उनको बाथ के लिए लेके लेके जाया जाता है। ठीक है, तो ये हो जाएगा Masi Magam. Next, which is a fire walking festival that originated in the state of Tamil Nadu in the honour of Surpanakha. तो इसका आंसर हो जाएगा थी मिथी। फायर वॉकिंग फेस्टिवल है, ठीक है, जो कि तमिलनाडु में होता है, कौन in the honour of Surpanakha, Thai Mithi. Next, in which union territory of India Bastille Day is celebrated. तो बेस्टाइल डे कौन से यूनियन टेरिटरी में सेलिब्रेट किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा Pondicherry. Next, Pongal festival is celebrated for four days in Tamil Nadu. What is the fourth day of Pongal called? तो पोंगल जो फेस्टिवल है ये सेलिब्रेट किया जाता है तमिलनाडु में। फोर्थ डे का जो पोंगल होता है उसको क्या बोलते हैं? तो उसको बोलते हैं Kanum Pongal. Next is the harvest festival of South India mainly Tamil Nadu. ठीक है, तो हार्वेस्ट फेस्टिवल कौन सा है? तो ये हो जाएगा पोंगल। थोड़ी देर पहले हम लोग केरला के हार्वेस्ट फेस्टिवल की बात करते हैं, हमें जो कि है ओनम। ठीक है, तो ओनम याद रखना है आपको और पोंगल याद रखना है। पोंगल, पोंगल किसका है? तमिलनाडु का है। नेक्स्ट है हमारा Jallikattu practised in Tamil Nadu is a part of which festival. तो जलीकट्टू जो है ये तमिलनाडु में प्रैक्टिस किया जाता है, ये कौन से फेस्टिवल का पार्ट है? तो इसका आंसर हो जाएगा Pongal. With which state is the tribal festival named Sammakka Sarakka Jatara traditional traditionally associated? ठीक है, तो ये फेस्टिवल किसके साथ, कौन से ट्राइब के साथ एसोसिएशन है? तो ये हो जाए कौन से स्टेट के ट्राइब के साथ, तो ये हो जाएगा Telangana. Next, Bathukamma and Bathukamma and Bonalu is a state festival of, तो ये हो जाएगा तेलंगाना का state festival. Next, which festival marks the beginning of the Tibetan new year new year sorry, तो कौन सा फेस्टिवल मार्क बताता है कि तिब्बतन न्यू ईयर स्टार्ट हो गया है? ठीक है, तो ये हो जाएगा लोसर फेस्टिवल। तो लोसर फेस्टिवल कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है? अरुणाचल प्रदेश में। ठीक है, next, Garia Puja is festival celebrated in the third week of April. This festival is celebrated to which state? तो गरिया पूजा जो है ये कौन से स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये हो जाएगा Tripura. Next, Kumbh Mela take place every third year at once of four places by the rotation, name this place. तो कुंभ मेला जो है हर तीन साल बाद आता है और चार प्लेस प्लेसेस पे होता है, ठीक है। तो वो चार प्लेसेस कौन कौन सा है? तो वो हो जाएगा हरिद्वार, प्रयागराज, नासिक और उज्जैन। ये चार जगह पे होता है, हर एक जगह पे बारह साल के बाद आता है, ठीक है। हर तीन साल के बाद ये मेला होता है। Which city of Uttar Pradesh is associated with Kumbh Mela? कौन सा सिटी उत्तर प्रदेश के कौन सा सिटी कुंभ मेला से रिलेटेड है? तो ये हो जाएगा Prayagraj. Next, where was the Sanskriti Kumbh a 29 days cultural extravaganza held in Jan 2019? तो ये करंट का क्वेश्चन था, ठीक है। तो फिर भी याद रखना है आपको, संस्कृति कुंभ जो हुआ था वो कहाँ पे हुआ था? तो ये हो जाता Prayagraj. Next, has inscribed Kumbh Mela on the representative list of intangible cultural heritage of humanity, ठीक है। तो कौन से लिस्ट में कुंभ मेला को इंस्क्राइब किया गया है? तो ये हो जाएगा यूनेस्को हेरिटेज साइट में। Next, which is the fourteenth intangible cultural heritage from India to be listed in UNESCO list of intangible cultural heritage for humanity? तो फोर्टीन्थ जो इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज इंडिया से सिलेक्ट किया गया है यूनेस्को लिस्ट में, तो वो कौन सा है? तो ये हो जाएगा कुंभ मेला। नेक्स्ट है हमारा, which festival is also known as Mahakumbh of East? कौन से मेले को, कौन से फेस्टिवल को महाकुंभ ऑफ ईस्ट बोला जाता है? तो ये हो जाएगा अम्बुबाची मेला, जो कि थोड़ी देर पहले ही हम लोगों ने पढ़ा था, गुवाहाटी में होता है, ठीक है। Next, Harela, Harela is a harvesting festival is celebrated in the state of, तो ये कौन से स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा Uttarakhand. Next, Ganga Sagar Mela is celebrated on the occasion of Makar Sankranti from thirteen to fifteen Jan every year in, कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है गंगा सागर मेला? तो इसका आंसर हो जाएगा West Bengal. Next, Poush Mela displays local artisan displays dances, music, food and culture of, तो पूष मेला जो है ये कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये भी हो जाएगा वेस्ट बंगाल में। Next, which religious groups annually celebrate the Paryushan Parva? कौन सा रिलीजियस ग्रुप जो है ये सेलिब्रेट करते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा Jains. Next, the Hemis Tichu festival commemorate the birth university of, तो हेमिस टीचू जो है ये किसके किसके बर्थ यूनिवर्सिटी को याद दिलाता है? तो ये हो जाएंगे Guru Padmasambhava. Next, who introduce the famous Persian festival of Navroz? तो नवरोज का जो फेस्टिवल है, पर्सियन का फेस्टिवल है, ये इस फेस्टिवल को किसने इंट्रोड्यूस कराया था? तो ये हो जाएगा बलबन, ठीक है, Ghiyasuddin Balban. Next, Lathmar Holi is celebrated in, तो लठमार होली जो है यूपी के शहर बरसना और नंदगांव में सेलिब्रेट किया जाता है लठमार होली। तो अगर सिटी का नाम रहे तो हो जाएगा बरसना एंड नंदगांव, अगर स्टेट का नाम रहे तो हो जाएगा UP. Next, the festival associated with the worship of sun, river and pond. ठीक है, तो आप अगर ब्लैक बुक देख रहे हैं तो ब्लैक बुक में यहाँ पे पोन्ड्स नहीं दिया हुआ है, ठीक है, उसको सही कर लीजिएगा, पोन्ड्स लिख लीजिएगा। तो ये कौन सा त्यौहार होता है, तो ये हो जाएगा Chhath Puja. The festival associated with the worship of sun, river and ponds. Next, All Souls Day is a festival of, तो ये जो फेस्टिवल है ये किसके द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है, तो ये हो जाएगा क्रिश्चियन के द्वारा। Next, the annual cultural festival held at Surajkund Faridabad is international, किस तरह का मेला है सूरजकुंड में, किस तरह का मेला होता है, तो ये होता है क्राफ्ट मेला। ठीक है, पहली बात कर चुके हैं कि सूरजकुंड का मेला कहाँ पे होता है, तो हरियाणा में होता है। नेक्स्ट है the festival of is also known as Phagwa. तो फागवा कौन से फेस्टिवल को कहा जाता है, तो ये हो जाएगा होली को। होली को क्या कहा जाता है, फागवा भी कहा जाता है। The harvest festival Puthari is celebrated by which tribe. Puthari जो है ये कौन से ट्राइब के द्वारा किया जाता है, तो यह हो जाएगा Kodava. Rath Yatra at Puri is celebrated in the honour of, Rath Yatra जो पुरी में सेलिब्रेट किया जाता है ये किसके ऑनर में किया जाता है, तो ये हो जाएगा लॉर्ड जगन्नाथ जी की। Next, which festival is celebrated by to mark the birth anniversary of Prophet Muhammad. ठीक है, कौन सा फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है birth university of Prophet Muhammad, तो ये हो जाएगा Miladun Nabi. Next, Losar festival is celebrated by the people of the tribe. तो लोसर फेस्टिवल जो सेलिब्रेट किया जाता है कौन से ट्राइब के द्वारा, तो ये हो जाएगा मोनपा, जो कि अरुणाचल प्रदेश के इसके द्वारा किया जाता है। Next, the festival of is dedicated to the goddess Durga and her nine avatars. ठीक है, तो कौन सा फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है गॉडेस दुर्गा और उनके नौ नौ अवतार को ये करने के लिए, तो ये हो जाएगा Navratri. Next, what is the Parsian new year known as. तो पारसी का जो नया ईयर है उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं Navroz. Next, Papti is the festival of, तो पाप्ती क्या है फेस्टिवल, किसका फेस्टिवल है, तो ये हो जाएगा पारसीज का। Which country has allowed India to ferry Hajj pilgrim via sea route. तो कौन सा कंट्री अलाउड करता है कि हज यात्री जो है फेरी के थ्रू जाएं, ठीक है, तो ये हो जाएगा Saudi Arabia. Next, Eid ul Fitr is celebrated on the first day of Shawwal which falls in the month of Islamic calendar. तो ईद उल फित्र जो है फर्स्ट डे ऑफ शव्वाल में सेलिब्रेट किया जाता है। ये जो है इस्लामिक, ये शव्वाल जो महीना है ये इस्लामिक कैलेंडर में किस कितने मंथ में आ जा आता है, तो ये हो जाएगा tenth month. Next, Surya festival is associated with which city? तो सूर्या फेस्टिवल कौन से सिटी से रिलेटेड है? तो ये हो जाएगा Thiruvananthapuram. Next, is not a part of Char Dham in North India. कौन सा ऐसा ऑप्शंस दिए गए थे, बोला गया था चार धाम कौन सा नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा वैष्णो देवी। कौन कौन से चार धाम है वो देख लेते हैं। तो ये हो जाएगा यमुनोत्री, गंगोत्री, केदारनाथ एंड बद्रीनाथ, ये चार धाम हैं, ठीक है, जो आपको याद रखने हैं। तो वैष्णो देवी जी जो है ये चार धाम का पार्ट नहीं है। Next, Bastar Dussehra is traditional Indian festival that is celebrated over a span of. तो बस्तर दशहरा, दशहरा जो है ये एक ट्रेडिशनल इंडियन फेस्टिवल है, कितने दिनों के लिए सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये हो जाएगा 75 डेज के लिए। Next, kite festival is famous international festival celebrated on Makar Sankranti in which city? तो काइट फेस्टिवल जो है ये इंटरनेशनल फेस्टिवल है, सेलिब्रेट किया जाता है मकर संक्रांति के दिन पे, कौन से स्टेट में? तो ये हो जाएगा अहमदाबाद। Next, the Ganpati festival was introduced by in 1893। तो गणपति फेस्टिवल जो है ये किसके द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था? तो ये हो जाएंगे बाल गंगाधर तिलक जी के द्वारा। Next, which tribe of India celebrate the Vaneshwar festival? कौन से ट्राइब के द्वारा वनेश्वर फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये हो जाएगा व्हील्स। तो थोड़ी देर पहले ही हम लोगों ने डिस्कस किया कि वनेश्वर फेस्टिवल कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है, राजस्थान में, ठीक है। Next, Vesak Poya festival which is celebrated on the full, full moon day in May belongs to which religion? तो वेसक पोया जो है ये फेस्टिवल किसके द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये हो जाएगा बुद्धिज्म के द्वारा। Next, which festival celebrated the belief in the resurrection of Jesus, Jesus Christ? तो ये हो जाएगा Easter. Next, is a festival of Zoroastrian origin which marks the day of vernal equinox in March every year and is celebrated by the Parsis in India. तो इसका आंसर हो जाएगा Jamshidi Nowruz. Next, in which temple is the Ambubachi fair celebrated every year? तो कौन से टेम्पल पे सेलिब्रेट किया जाता है अम्बुबासी फेयर? तो इसका आंसर हो जाएगा कामाख्या टेम्पल पे Ambubachi fair. Next, Gurpurab is the most, most important and sacred festival of Sikh community in which month the, of the Hindu calendar is it is celebrated? तो गुरु पर्व जो है ये कौन से फेस्टिवल में, कौन से हिंदू के कौन से कैलेंडर में सेलिब्रेट किया जाता है सिख कम्युनिटी के द्वारा? तो ये हो जाएगा कार्तिक मंथ में, ठीक है। नेक्स्ट, आषाढ़ी बीज और the is a distinguished cultural festival where in the arrival of rain is celebrated. तो अराइवल ऑफ रेन जो सेलिब्रेट किया जाता है तो वो कौन सा हो जाएगा? तो ये हो जाएगा Kuki new year. In the memory of home in the Madhavpur Mela of Gujarat celebrated. तो किसकी याद में माधवपुर का जो मेला होता है गुजरात में, थोड़ी देर पहले ही पढ़े थे हम लोग के माधवपुर का मेला जो होता है वो गुजरात में होता है, किसकी याद में सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये हो जाएगा लॉर्ड कृष्णा और Rukmini. Next, is the in is the rice rice harvest festival of Kodavan, ठीक है, तो कौन सा है राइस हार्वेस्ट फेस्टिवल है कोदवान का? तो ये हो जाएगा पुतारी। नेक्स्ट है is celebrated singer of Chhath Puja, is celebrated singer of Chhath Puja, Chhath, Chhath Puja के, छठ पूजा सॉन्ग्स के जो सेलिब्रेट, सेलिब्रेटेड सिंगर हैं वो कौन है? तो ये हो जाएगा शारदा सिन्हा, ठीक है। तो ये था, ये सारे क्वेश्चंस थे जो कि फेयर एंड फेस्टिवल्स से पूछे जा चुके हैं और ये सारे क्वेश्चन ब्लैक बुक्स में है। इसके बाद हम लोग देखेंगे अगला टॉपिक।